हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का legal Cosmology चैनल पर। किसी का cheque bounce होने पर केस फाइल करने के लिए नेगोशिएबल instrument एक्ट के तहत कुछ लिमिटेशन पीरियड दिया गया है, जिसकी हम पूरी डिटेल्स जानेंगे आज के इस वीडियो में, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। जैसे कि आप सभी जानते ही हैं कि किसी भी तरह की केस को फाइल करने के लिए कुछ टाइम का लिमिटेशन पीरियड दिया गया होता है, जिस लिमिटेशन पीरियड के अंदर ही आपको किसी भी तरह का केस फाइल करना होता है। अगर आप उस लिमिटेशन पीरियड के अंदर केस को फाइल ना कर कर बाद में फाइल करते हैं तो टाइम बार्ड होने की वजह से आपका केस डिसमिस भी हो सकता है। इसी तरह का time limitation period negotiable instrument act के तहत भी दिया गया है। cheque bounce होने की डेट से लेकर cheque फाइलिंग तक आपके पास 75 डेज़ का टाइम लिमिट होता है। 75 डेज़ आपको किस तरह से मिलने वाले हैं, यही मैं अपनी वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। तो मान लीजिए किसी ने आपको cheque दिया जो कि अब बाउंस हो चुका है। cheque dishonor मतलब कि बाउंस होने के बाद legal डिमांड नोटिस भेजने के लिए 30 डेज़ का time limitation negotiable instrument act द्वारा दिया गया है। और ये 30 डेज़ का जो आपको टाइम लिमिट दिया गया है उसे चेक बाउंसिंग की डेट से नहीं बल्कि उस दिन से काउंट करना है जिस दिन आपको बैंक द्वारा इन्फॉर्मेशन दी गई है कि अगले व्यक्ति का cheque bounce हो चुका है। नोटिस भेजने के बाद आपके पास 15 दिन का अवेटिंग पीरियड होता है, जिसमें आप किसी भी तरह की केस फाइल नहीं कर सकते, बल्कि आपको सिर्फ वेट करना होता है कि जो cheque देने वाला व्यक्ति है, मतलब कि जिसका cheque bounce हुआ है, वो आकर आपकी 15 दिन के अंदर अमाउंट को पे कर दे। और इस 15 दिन के वेटिंग टाइम को आपको उस दिन से कैलकुलेट नहीं करना जिस दिन आपने नोटिस भेजी थी, बल्कि उस दिन से कैलकुलेट करना होता है जिस दिन सामने वाले व्यक्ति को आपकी नोटिस पहुंच गई थी। 15 दिन का वेटिंग पीरियड ख़त्म होने के बाद भी अगर सामने वाला व्यक्ति आपकी अमाउंट को पे नहीं करता तो उसके बाद से 30 दिनों के भीतर आपको कोर्ट में केस फाइल करनी होगी। तो इस तरह से नोटिस भेजने के लिए 30 डेज़, अवेटिंग पीरियड 15 डेज़ और इसके बाद केस फाइल करने के लिए 30 डेज़। इस तरह से cheque bounce की केस को फाइल करने के लिए टोटल 75 डेज़ का time limit negotiable instrument act द्वारा प्रिस्क्राइब किया गया है। अगर आप cheque bounce की केस को डिफेंड करने का तरीका जानना चाहते हैं तो लेफ्ट साइड वाली वीडियो को देखें, और अगर चेक बाउंसिंग के मुकदमे से संबंधित और ज़्यादा जानकारी पाना चाहते हैं तो ये राइट साइड वाली वीडियो को देखें। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.